तो चलिए आज हम आलू और गोभी के बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बना के तैयार करते हैं। उसके लिए मैंने तीन छोटे साइज़ के आलू लिया है, जिसे मैंने छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। थोड़े से हमने गोभी को भी लिया है। गैस पे हमने कुकर को चढ़ा लिया है। इसमें हम खाने वाले नॉर्मल चम्मच से छः चम्मच तेल डालेंगे। तेल हल्का गर्म होने पे जीरा को डाल लें। जीरा को अच्छे से चटकने दें। अब इसमें हम गोभी को डाल लेते हैं। गोभी को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेना है। गोभी हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें हम आलू को डाल लेते हैं। आलू को भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेना है। यदि आज की वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल Ramrati ki rasoi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब हमने दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जिसे मैंने बारीक काट रखा है, उसे डाल लेते हैं। प्याज को भी हमें भून लेना है। प्याज हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब इस स्टेज पे हम दो टमाटर डा, डाल देते हैं। टमाटर को भी हमें सॉफ्ट होने तक अच्छे से भून लेना है। अब हम सब्जी के लिए मसाला निकाल लेते हैं। स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच से थोड़ी कम लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। सब्जी हमारे अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें हम मसाले डाल के पाँच मिनट और धीमी आंच पे भून लेते हैं। सब्जी के साथ मसाले भी हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम पानी डाल लेते हैं। जितना आपको ग्रेवी चाहिए उतना पानी डाल लें। मैं इसमें पौना गिलास पानी डाल रही हूँ। इसे अच्छे से चला लें। ढक्कन बंद करके इसमें हम तीन सीटी लगवा लेंगे। कुकर का प्रेशर ख़त्म हो चुका है। देखिए सब्जी हमारे कितने अच्छे से पकी है। अंत में इसमें हम धनिया पत्ती डाल लेंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे। हमने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। देखिए ये सब्जी देखने में ही इतनी अच्छी है तो खाने में कितनी अच्छी लगेगी। इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल Ramrati ki rasoi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।